Hello friends, welcome to swing trade. Friends, आज हम बात करेंगे कुछ एक multibagger स्टॉक के बारे में। तो ये स्टॉक अभी बढ़िया सा प्राइस पे हमें अवेलेबल है। ये स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो में अभी का टाइम पे एक्यूमुलेट करना चाहिए, जो कि लॉन्ग टर्म अगर पोर्टफोलियो है तो। अगर swingtrade के लिए लेना है तो भी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। swingtrade का अभी भी इस लेवल पे एंट्री करके ऑल टाइम हाई तक अगर ट्रैक करके चलेंगे, एक बढ़िया सा हमें रिटर्न भी मिल सकता है, ठीक है। लेकिन ये वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको मैं ज़रूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, आप एक बार ये प्लेलिस्ट विजिट कर लीजिए। प्लेलिस्ट में काफ़ी सारा स्टॉक है, वहाँ पे टारगेट प्राइस है और बाइंग लेवल सब बताया हुआ है। तो अगर आपको swingtrade में अगर स्मॉल कैप लेना है तो स्मॉल कैप का आप देख लीजिए, टारगेट लेवल से अगर नीचे, जो बाइंग लेवल से अगर नीचे चल रहा है तो अभी, अभी आपके लिए भी मौका है, तो उस लेवल पे आप एक्यूमुलेट करके चल सकते हैं, ठीक है। अभी ये स्मॉल कैप स्टॉक का वीडियो आज नहीं बनाया हूँ, तो अभी कुछ दिन से बनाया नहीं हूँ, तो वहाँ से आप भी जाके देख सकते हैं। और अगर आपको एनालिसिस करना है स्टॉक कैसे मैं पिक करता हूँ, ये प्लेलिस्ट विजिट कीजिए तो आपको पता चल जाएगा कि Trading View में कैसे मैं एनालिसिस करता हूँ, या तो फिर ठीक है, तो ये सारे वीडियो देख के अपना स्किल थोड़ा सा डेवलप कर सकते हैं। अभी एक वीडियो मैं पहले एक चीज़ बता दूं, यहाँ पे संजय जी ने मेल किए हैं कि उन्होंने एक तीस हज़ार क्वांटिटी स्टॉक रखे हुए हैं हुडको में, ठीक है। वो अभी पूछ रहे हैं मुझे क्या करना चाहिए बताइए। तीस हज़ार स्टॉक, ठीक है, तीस हज़ार शेयर अगर उन्होंने लिया है फोर्टी फाइव के प्राइस पे, आप देखिए थर्टीन लाख फिफ्टी थाउजेंड का उनका इन्वेस्टमेंट है, जो कि एक ही स्टॉक में। इससे कैसे हो सकता है संजय जी? मेरा कहने का मतलब इससे आप कैसे कर सकते हैं कि एक ही स्टॉक पे आपका थर्टीन लाख फिफ्टी थाउजेंड इतना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कैसे कर सकते हैं? आपको मैंने बताया कि यहाँ पे हंड्रेड परसेंट रिटर्न मिलेगा बोल के, ऐसा थोड़ी है कि आपको पूरा ही वहाँ पे इन्वेस्टमेंट मैक्सिमम करना है। तो लेकिन आपने लिखा नहीं है कितना परसेंटेज आपने इन्वेस्टमेंट किया है, वो मुझे पता नहीं है। फिर भी मैं आपको बताऊंगा, कोई भी आपका पोर्टफोलियो में कोई भी एक स्टॉक में आप इन्वेस्टमेंट करके जा रहे हैं, मैं आपको हमेशा आपको बोलता हूँ फाइव परसेंटेज इन्वेस्टमेंट कीजिए, आपका पोर्टफोलियो में ट्वेंटी स्टॉक लेके चलिए। अगर कोई भी स्टॉक में थोड़ा सा अगर कुछ दिन तक रुकना पड़ जाए, अगर लॉस भी होता है, फिर भी बाकी स्टॉक में कमा, कमा के हमें दे देंगे, ठीक है। और यहाँ पे एक ही स्टॉक में आपने थर्टीन लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपये इन्वेस्टमेंट किया, मुझे तो लग नहीं रहा है जो कि एक करोड़ का एबव का पोर्टफोलियो आपका है। चलिए ठीक है, आपने तो कुछ बताया नहीं, अगर बताते हैं तो फिर मैं कुछ अपना सजेशन दे सकता था। लेकिन कोई भी स्टॉक में नॉर्मली एक मैं आपको बताता हूँ, स्टैंडर्ड एक रख लीजिए जो कि फाइव परसेंटेज का एक स्टॉक के ऊपर अलॉटमेंट करके चलिए। अगर कितना भी अच्छा लगे आपको सेवन परसेंट, एट परसेंट, टेन परसेंट तक कर सकते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा कभी भी मत कीजिए, नहीं तो गलत हो जाएगा फिर, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं, जो कि आज हम बात करेंगे कुछ एक दस ग्यारह स्टॉक को मैंने सिलेक्ट किया हूँ, जो कि अभी करंट मार्केट प्राइस पे बढ़िया का रेंज, बढ़िया सा रेंज पे मिल रहा है, तो आपको ये स्टॉक को बिल्कुल अक्यूमुलेट करना चाहिए, ठीक है। अगर और जिनका जो क्वेश्चन है कि अभी मार्केट में करेक्शन चल रहा है तो अभी हमें क्या करना चाहिए, हमने जो स्टॉक लेके रखे हुए हैं तो स्टॉक को रखे रख के रखें कि क्या करेंगे, जो काफ़ी सारा फ्रेंड्स का सवाल है वो आखिर में मैं बताऊंगा क्या करना चाहिए हमें, ठीक है। तो वीडियो को जरूर लास्ट तक देखिए, तो आपको एक बढ़िया सा एक्सपीरियंस मिल जाएगा। अभी पहला स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि हिंदुस्तान यूनिलीवर है। फ्रेंड्स, ये मार्केट का नंबर वन स्टॉक है। ये स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो में अभी लेना चाहिए, अभी वक्त आ चुका है, ठीक है। जहाँ पे मैं हमेशा आपको मना कर रहा था कि ये स्टॉक को अभी मत लीजिए, अभी मत लीजिए, अभी टाइम टाइम आ चुका है आपके पास में, ठीक है। आप अभी देखिए कि आपको कैसे फंड कैसे अरेंज करना है, वो आपका काम है, ठीक है। अभी ऐसा एक सिचुएशन पे आप बैठे हैं तो जो कि आपको सोने एक बढ़िया सा भाव पे मिल रहा है, तो ऐसा भाव पे मिल रहा है कि आपको इमीडिएट लेना ही चाहिए। इमीडिएट मतलब ऐसा भी हो सकता है कि तीन चार दिन, पाँच छः दिन, सात दिन, दस दिन एक रेंज पे चलेगा। देखिए यहाँ पे भी एक रेंज पे चला था ना, तो इसी रेंज पे कुछ दिन चलेगा, ठीक है। तो इसीलिए आप आपको आपके लिए एक बढ़िया सा मौका बन के आता है, ठीक है। तो ये स्टॉक में आपको इन्वेस्टमेंट करने के लिए रिस्क फ्री है, इतना ज़्यादा रिस्क है ही नहीं। अगर आप देखेंगे ना दस साल का आप देख लीजिए रिटर्न, यहाँ पे देख लीजिए ट्वेंटी परसेंट सी का रिटर्न मिलता है। जहाँ पे एफडी के साथ में कंपेयर करेंगे हिंदुस्तान यूनिलीवर को, मेरे हिसाब से फार बेटर रिटर्न यहाँ पे हिंदुस्तान यूनिलीवर से आपको मिलेगा, ठीक है। आप सोच लीजिए आपको क्या करना है, थोड़ा सा रिस्क लेना है, उसके साथ में रिटर्न बढ़िया सा रिटर्न लेना है, तो कौन सा आपको करना है। लेकिन आपका एज लिमिट क्या है आप देख लीजिए, आपको एज एज लिमिट क्या है, ठीक है। अगर हमारा लिमिट के चालीस के बिलो फोर्टी के एज पे है तो आपको बिंदास सब इन्वेस्टमेंट करके चलना है। ट्वेंटी इयर्स में तो बहुत ज़्यादा रिटर्न देने वाला है, ठीक है। लेकिन अगर आपका एज फिफ्टी के अबव में है तो आपका पोर्टफोलियो में थोड़ा सा आप मतलब ट्वेंटी परसेंट तो मिनिमम ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट तो आप रखिए अपना एफ डी वगैरह में भी इन्वेस्टमेंट करके चलिए, ठीक है। क्योंकि अगर आपका एज लिमिट अगर फिफ्टी सिक्सटी के पास में हो जाता है तो फिर उस टाइम पे आपको इतना ज़्यादा रिस्क आप नहीं ले सकते हैं इक्विटी मार्केट में। अपना पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफिकेशन करके चलिए। एक पोर्टफोलियो में ये सॉरी ये एक स्टॉक में आपका इन्वेस्टमेंट होना ही चाहिए। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि H D F C M C है। देखिए कितना दिन के बाद में फिर और एक उसी लेवल पे आ चुका है स्टॉक। देखिए जिन्होंने एक साल पहले लिए थे उसी लेवल पे फिर से आ चुका है। तो मतलब क्या है, अभी आपके लिए एक बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी बन के आता है। जो इतना दिन से बैठा हुआ है उसी लेवल पे फिर आप बाय करने बाय करने का मौका आपको दे रहा है, ठीक है। अगर आप देखेंगे ना, देखिए यहाँ पे ये जो लेवल है छब्बीस सौ का लेवल, यहाँ पे लास्ट ईयर में भी था वही लेवल पे, लास्ट मतलब टू इयर्स बिफोर वही लेवल पे सितंबर में था। तो अभी ये स्टॉक को तो आपको रखना ही चाहिए। किस टाइम पे क्या होगा किसी को कुछ नहीं पता है। आप अगर ये चीज़ का अजम्पशन करेंगे कि अभी ये स्टॉक स्टॉक तो दो साल से कुछ रिटर्न नहीं दे रहा है, स्टॉक में बन के रह के क्या फ़ायदा है, ऐसा हम कोई नहीं बोल सकता, ठीक है। ये सब ट्रस्टेड ग्रुप है, ये स्टॉक ये एच डी एफ सी का ग्रुप के ऊपर हमें कुछ बोलने का कोई ज़रूरत नहीं। आपको भी पता है मार्केट कैसे रिएक्ट करता है, लेकिन कभी क्या ये हो सकता है, तो इसमें एक बढ़िया सा रैली कभी भी आ सकता है, एक बढ़िया सा रिटर्न आपको मिलके मिलेगा। यहाँ पे देखिए काफ़ी दिन तक कंसोलिडेशन चला ना, यहाँ पे 2018 के बाद में यहाँ पे एक साल तक मतलब यहाँ से लेके यहाँ पे टेन मंथ्स तक ऐसे ही एक रेंज पे घूमता रहा। देखिए अगर आप देखेंगे ना यहाँ पे ऑल टाइम हाई से अगर आप यहाँ तक का देखेंगे, यहाँ पे देखिए 187 डेज मतलब सिक्स सेवन मंथ्स तक एक ही रेंज पे घुमा। उसके बाद में जब चला ना तो देखिए यहाँ पे कितना परसेंटेज का रिटर्न स्टॉक में बना के दिया है। ऑल टाइम हाई तक अगर आप देखेंगे बढ़िया सा रिटर्न यहाँ पे बना के दिया है, all time all time high तक अगर देख के चलेंगे तो। तो ऐसा स्टॉक में आपको मेरे हिसाब से बन के रहना चाहिए। तो बढ़िया सा स्टॉक है, Multibagger स्टॉक है।
अगर यहाँ पे आप मेजर करेंगे, यहाँ से लेके डाउन से लेके मतलब यहाँ पे 200 परसेंटेज का रिटर्न दिया है जो कि एक साल में, ठीक है। ऐसा स्टॉक में बने रहिए, कभी भी आपको एक बढ़िया सा मौका आ सकता है, तो उस टाइम पे एंट्री आप नहीं ले सकते हैं। अभी अगर एंट्री नहीं लेंगे तो उस टाइम पे एंट्री नहीं ले सकते हैं। ये सब लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो है, आप बिंदास इन्वेस्टमेंट करके चलिए, बढ़िया सा रिटर्न आपको फ्यूचर में मिलने मिल जाएगा, ठीक है। लेवल पे आ चुका है। तो नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि एच डी एफ सी लाइफ है। एच डी एफ सी लाइफ में भी आपका इन्वेस्टमेंट होना ही चाहिए, न्यूली लिस्टिंग कंपनी है, तो ऐसा भी हो सकता है ये एक फिफ्टी एक्स रिटर्न दे सकता है। अगर आप टेन ईयर्स ट्वेंटी ईयर्स होल्ड करके चलेंगे आपको बढ़िया एक बेहतरीन रिटर्न दे सकता है, ठीक है। इंश्योरेंस बिजनेस जिस हिसाब से ग्रो हो रहा है इंडिया में, तो इस हिसाब से ये स्टॉक आपका पोर्टफोलियो में रहना चाहिए। अभी सिक्स एटी पे ट्रेडेड हो रहा है, ये स्टॉक में अपना नज़र बना के रखिए। अगर आपको बाइंग करना है, टू हंड्रेड मूविंग एवरेज के नीचे भी आ चुका है, एक सपोर्ट रेंज पे घूम रहा है, तो अभी बाई करके चल सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो बर्जर पेंट है, ठीक है। तो बर्जर पेंट में भी आपका इन्वेस्टमेंट होना चाहिए। अगर आप देखेंगे ना, आप बोलेंगे कि एशियन पेंट में तो आप कल बोल रहे थे, आज तो बर्जर पेंट में बोल रहे हैं। अगर एशियन पेंट है तो वो तो बहुत बढ़िया स्टॉक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है वहाँ पे, निफ्टी फिफ्टी का स्टॉक है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे रिटर्न थोड़ा ज़्यादा है, तो इसीलिए मैं सोचा कि तो यहाँ पे बाइंग लेवल पे भी बढ़िया से चल रहा है। यहाँ पे थर्टी थ्री परसेंटेज का सी ए जी आर रिटर्न है, थर्टी फाइव परसेंटेज का सी ए जी आर रिटर्न है टेन ईयर्स में। बड़ा multibagger स्टॉक है, रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट है और रिटर्न भी बेहतरीन रिटर्न है। ये स्टॉक में अगर आप बाइंग करना चाहते हैं तो अभी भी बाई करके चल सकते हैं। लेकिन आप ऐसा मत सोचिए कि मैं बर्जर पेंट के बारे में बात कर रहा हूँ तो एशियन पेंट के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ। नहीं, अगर वहाँ पे भी इन्वेस्टमेंट करना है करके चल सकते हैं, वो कोई बुरा नहीं है। अगर आप बोले हैं कि नहीं मैं तो हिंदुस्तान यूनिलीवर बोल रहा हूँ, कोलगेट के बारे में आज नहीं बोल रहा हूँ, ब्रिटानिया के बारे में नहीं बोल रहा हूँ, तो वो स्टॉक में भी अपना पोर्टफोलियो में ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। आप अपने हिसाब से सिलेक्शन कर लीजिए कौन सा स्टॉक आपको लेना है। सारे स्टॉक बढ़िया स्टॉक है। अभी तो आपके पास में अपॉर्चुनिटी बहुत है, आप किसको चूज करेंगे और किसको चूज नहीं करेंगे वो आपके हाथ में है, ठीक है। बढ़िया सा स्टॉक है, अपना पोर्टफोलियो में लेके चल सकते हैं बर्जर पेंट को। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, जो कि टीसीएस है। काफ़ी दिन से आप सब बोल रहे थे ना टीसीएस में हमें पोजीशन बनाना है, कौन सा लेवल पे पोजीशन बनाना है। अभी मैं आपको बोलता हूँ बिंदास आप पोजीशन बना के चल सकते हैं, टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज के नीचे आ चुका है, जो कि काफ़ी दिन से वो एक सपोर्ट बन के आता है, ठीक है। तो अभी आप इमीडिएटली एक पोजीशन बना के चल सकते हैं। अगर यहाँ से अगर टेन परसेंट का करेक्शन होता है ना, तो आपके लिए बहुत बढ़िया सा अपॉर्चुनिटी बन के आता है, क्योंकि ऐसा कंपनी में इतना बड़ा फॉल कभी आता भी नहीं है। अगर आ भी जाता है उस टाइम पे आपको आपका आपके हाथ में इन्वेस्टमेंट करने के लिए एक अपॉर्चुनिटी बन के आता है, ठीक है। अभी एक तैतीस सौ नब्बे मतलब चौंतीस का लेवल पे ट्रेडेड हो रहा है, ये स्टॉक को बिंदास अपना पोर्टफोलियो में लेके चल सकते हैं। बढ़िया सा स्टॉक है, इसमें कोई पूछने का कोई जरूरत नहीं है। अगर आप देखेंगे ना, यहाँ पे एक बढ़िया सा multibagger रिटर्न दिया है फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे अगर आप देखेंगे दस साल में ट्वेंटी परसेंटेज का सीएजीआर रिटर्न दिया है। आप सोच रहे हैं ना, तो अभी तो यहाँ पे ऑल टाइम हाई पे भी नहीं चल रहा, अभी करेक्शन पे मिल रहा है, ट्वेंटी परसेंट दिखा रहा है। अगर ऑल टाइम हाई पे जाता तो वहाँ पे ट्वेंटी फाइव थर्टी परसेंटेज का रिटर्न भी शो करता है, ठीक है। तो ऐसा स्टॉक में बिंदास आप इन्वेस्टमेंट कीजिए अगर आपका लॉन्ग टर्म का गोल है तो।
अब देखिए यहाँ पे लाल पैथलैब है, ये भी काफ़ी दिन से देखिए एक, एक रेंज पे चल रहा है, जो कि हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज इसके लिए बहुत सपोर्ट था, अभी उसी लेवल पे चल रहा है। तो अभी इसमें अगर आपको पोजीशन बनाने तो कोई अभी रिस्क नहीं है, आप पोजीशन बना के चल सकते हैं, ठीक है। थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट यहाँ पे कर लीजिए, अगर उसके बाद में स्टॉक अगर थोड़ा सा टेन परसेंटेज का करेक्शन आता है उस, उस टाइम पर और भी बाय एंड डिप्स के स्ट्रेटेजी अप्लाई कर लीजिए। यहाँ पे अगर टेन थाउजेंड रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट करते हैं, अगर यहाँ से टेन परसेंट फॉल पे फिर आ जाता है ये स्टॉक, उस टाइम पर और टेन थाउजेंड रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बढ़िया सा स्टॉक है, multibagger स्टॉक है, ठीक है। ऐसा स्टॉक अगर अपना पोर्टफोलियो में रखेंगे ना, आपको करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक सकता। अगर बीस साल तक इन्वेस्टमेंट करेंगे आप तो बहुत बढ़िया ट्रिमेंडियस रिटर्न आपको मिल सकता है stock market से, ठीक है। उस टाइम पे आप सोचेंगे कि मैंने stock market में इन्वेस्टमेंट करके बहुत अच्छा किया था, लेकिन आपका एज प्रोफाइल क्या है आप देख लीजिए, उस हिसाब से अपना पोर्टफोलियो को वहाँ पे एलोकेशन कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि पिडिलाइट है। फ्रेंड्स पिडिलाइट में भी अभी आप पोजीशन बना के चल सकते हैं। यहाँ पे हंड्रेड डे मूविंग एवरेज के पास में आ चुका है, बढ़िया सा स्टॉक है, एक बिंदास multibagger स्टॉक है, मोनोपोली बिजनेस है फ्रेंड्स, ठीक है। तो पिडिलाइट में भी आप पोजीशन बना के चल सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है सर। ऐसा बिजनेस में कोई, यहाँ पे देखिए ना एक लार्ज कैप स्टॉक है, एक लाख सत्तर हजार करोड़ का मार्केट कैप है। हम जहाँ पे स्मॉल कैप स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हैं हजार करोड़ होता है, वहाँ पे पंद्रह सौ करोड़ होता है, कहीं पे तीन हजार करोड़ होता है। यहाँ पे देखिए एक लाख सत्रह हजार करोड़ है, यहाँ पे फॉल आएगा क्या? जैसे बाकी सारे स्टॉक में हम इन्वेस्टमेंट करते हैं जहाँ पे रिटर्न आता है एक एक दिन में ट्वेंटी परसेंटेज का। जब देखिए उज्जीवन फाइनेंस में आज सत्रह परसेंटेज का एक, एटीन परसेंटेज का एक अपर सर्किट लगा था, तो ऐसा ये स्टॉक में थोड़ी लगेगा, ऐसा नहीं है। तो लेकिन ये स्टॉक में फॉल भी नहीं आएगा, ठीक है ना, करेक्शन भी इतना बड़ा नहीं आएगा। Multibagger स्टॉक है, लार्ज कैप स्टॉक है, तो ये स्टॉक में अगर इन्वेस्टमेंट करेंगे आपको, आपको बिल्कुल डर भी नहीं है, पोर्टफोलियो सुरक्षित है आपका। लेकिन वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे गेन भी ज़्यादा है, वहाँ पे लॉस भी, मतलब अगर करेक्शन होगा तो उस टाइम पे लॉस भी होगा, जैसे हमारे साथ में हो रहा है अभी ये हाथों हाथों में। तो काफ़ी सारा फ्रेंड्स का यही सवाल है कि हाथों को क्या भेज के निकल जाए, भेज के निकल जाए। फ्रेंड्स अगर हमने इन्वेस्टमेंट करके चले थे तो कौन सा रेशियो पे हमने इन्वेस्टमेंट किए थे, मैं थोड़ा ये कवर कर लूँ उसके बाद में मैं आपको बताता हूँ। अगर हाथों के बारे में नहीं बता देता हूँ अभी, हाथों क्या हमने जो देखा था कि अभी एक क्वार्टर का रिजल्ट खराब आया है, ठीक है। ये पिडिलाइट के बारे में मैं बता रहा था, पिडिलाइट का इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं, बढ़िया सा रेंज पे चल रहा है, ये स्टॉक को बाई कर लीजिए। अगर यहाँ से अगर दस परसेंट का करेक्शन आता है कभी भी फाइव फाइव परसेंट टेन परसेंट का, और ऐड कीजिए, बिंदास ऐड कीजिए, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं। हाथों के बारे में आपने मेरे से पूछा, बहुत आदमी ने पूछा, कोई एक आदमी नहीं बहुत आदमी ने पूछा। क्यों? क्योंकि मैंने बताया था ना कि ये स्टॉक में बढ़िया सा अपॉर्चुनिटी बन रहा है, तभी तो आपने बताया। कोई प्रॉब्लम नहीं है, मुझे कोई डर भी नहीं है कि ये स्टॉक को सेल करके निकल जाऊं। आपका सवाल है कि ये स्टॉक में नेगेटिव में रिटर्न जो आया, रिटर्न अभी इतना ग्रोथ नहीं है, राइज नहीं हुआ है रिटर्न में, तो इसका ये सवाल है। कोई एक क्वार्टर को देख कर हम जज नहीं कर सकते हैं, ये पहला रीजन है। तो अभी थोड़ा सा आप अगर लिए हैं, काफ़ी सारा मंथ्स का जो रिटर्न आपने देखा है ना, पिछला जो ट्रैक रिकॉर्ड देखा है, ट्रैक रिकॉर्ड में इंप्रूवमेंट आया तभी तो हमने बाई किया ना। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इतना सारा पहले तो यहाँ पे देखिए पहले लॉस में आ रहा था, उसके बाद में प्रॉफिट आया, कितना क्वार्टर में प्रॉफिट आया, अभी सात आठ क्वार्टर में प्रॉफिट रिजल्ट आ चुका है। तो उसके बाद में बैलेंस शीट में हम गए, बैलेंस शीट में जाने के बाद में कई सारा क्वार्टर में हमने देखा कि यहाँ पे बोरोइंग बढ़ते जा रहा था, बोरोइंग यहाँ पे जीरो डेट कंपनी हो गया, डेट फ्री कंपनी हो गया, बोरोइंग तो यहाँ पे नील भी कर लिया, ये एक रीजन भी हमें देखने को मिला। उसके बाद में हम यहाँ पे इन्वेस्टर में गए, इन्वेस्टर में जाने के बाद में यहाँ पे प्रमोटर का होल्डिंग देख लीजिए जो कि सेवेंटी फाइव परसेंटेज का है, बढ़िया से एक होल्डिंग रखे हैं। उसके बाद में यहाँ पे प्रमोटर डिटेल्स में जब गए हमने देखा भी रिलायंस का भी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट है, तो इसी हिसाब से हमने इन्वेस्टमेंट किया है। तो अभी सेल करने का रीजन नहीं है, तो अभी होल्ड करके रखिए, किसी भी वक्त यहाँ पे एक अच्छा सा गेम चेंजर हो सकता है। ऐसा काफ़ी सारा स्टॉक मैंने आपको बताया भी हूँ जो अभी लॉस में चल रहे हैं, फिर भी वहाँ पे टारगेट अचीव हो रहा है, ठीक है। तो ऐसा कभी भी हो सकता है, ये तो लॉस मेकिंग कंपनी नहीं है, प्रॉफिटेबल कंपनी है, सेल्स तो बढ़िया हुआ है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप होल्ड करके चलिए और एक क्वार्टर टाइम देंगे और एक दो क्वार्टर टाइम देंगे, जहाँ पे हमें हंड्रेड परसेंट का गेन का प्रोबेबिलिटी है तो वहाँ पे एक साल दो साल होल्ड भी कर सकते हैं ना। तो ऐसा थोड़ी है कि सिक्स मंथ्स में हमारा टारगेट अचीव हो जाएगा, ठीक है। स्टॉक को होल्ड कीजिए, मेरा सजेशन है, आप अपना हिसाब से देख लीजिए आपको क्या करना है। ये तो मैं, मैं अपना व्यू बता रहा हूँ कि मैं तो अभी होल्ड करके चल रहा हूँ, ठीक है। stock market में लॉस करने के लिए मैं तो कभी नहीं आया हूँ, ठीक है। तो अभी हो सकता है मेरे साथ में बहुत बार ऐसा ही होता है, सेल करके निकल जाऊँगा, उसके बाद में फिर स्टॉक में टारगेट आ जाता है, ठीक है। पहले तो मैंने दो चार साल पहले ये सब सीख लिया हूँ, ठीक है। आप सेल कर दो, सेल करने के बाद में हो सकता है ये फिर बढ़िया से लेवल पे चला जाएगा। तो इसलिए थोड़ा सा अगर बाय करके भी चले हैं ना, तो हमारा जो एनालिसिस है उसको भी थोड़ा सा रिस्पेक्ट देना चाहिए, ठीक है। कोई गलत स्टॉक चुने नहीं है, ठीक है, या तो फिर प्रमोटर वहाँ पे चीटिंग नहीं किया, वहाँ पे प्रमोटर प्लेज नहीं है, या तो फिर बोरोइंग ज़्यादा उठा लिया, ऐसा कुछ फ्रॉड तो नहीं हुआ, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। आप होल्ड कीजिए, अपना प्राइस आएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए डिक्सन टेक्नोलॉजी, अगर आपको डिक्सन टेक्नोलॉजी लेना है, यहाँ पे भी एक हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज तक आ जाएगा, तो उसके बाद में आप बाय करके चल सकते हैं। बढ़िया सा स्टॉक है, multibagger स्टॉक है, किसी को कुछ बोलने की जरूरत नहीं। एक मार्केट में जब भाग रहा था ना, उस टाइम पे सब पोजीशन बना के चल रहे थे, अभी काफ़ी दिन से कंसोलिडेशन चल रहा है, फिर से मुझे लगता है ये स्टॉक यहाँ पे हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज तक आ सकता है, उस टाइम पे आप बिंदास पोजीशन बनाइए, बढ़िया सा स्टॉक है, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि हनीवेल ऑटोमेशन है। थोड़ा कॉस्टली स्टॉक है, लेकिन अगर आपका पॉकेट को अगर सही जमता है तो ये स्टॉक में भी पोजीशन बना के चल सकते हैं। बढ़िया सा multibagger स्टॉक है। अगर आप देखेंगे यहाँ पे हंड्रेड डे नहीं टू हंड्रेड डे मूविंग एवरेज के पास में हमेशा ये स्टॉक आता है, ठीक है। बढ़िया सा आप अगर अभी इन्वेस्टमेंट करके चलेंगे आपको ऐसा हो सकता है थ्री मंथ सिक्स मंथ्स में एक बढ़िया सा गेन देख सक-, दे सकता है। यहाँ पे देखिए मैंने बहुत बार यहाँ पे भी तो ड्रॉ किया हूँ, यहाँ पे हंड्रेड डे मूविंग एवरेज के पास में आया, वन थर्टी सिक्स डेज में फोर्टी वन परसेंटेज का गेन मिला। यहाँ पे भी आया, यहाँ पे फिफ्टी फाइव डेज में ट्वेंटी फाइव परसेंटेज का गेन मिला। यहाँ पे भी आया, फिर वन, वन जीरो फाइव डेज, एक सौ पाँच दिन में सोलह परसेंटेज का प्रॉफिट मिला। यहाँ पे देखिए फिर फिफ्टी फाइव डेज में ट्वेंटी फाइव परसेंटेज का गेन मिला। यहाँ पे रिस्क फ्री swingtrade है, यहाँ पे कोई रिस्क नहीं है, बिना रिस्क का आपको बढ़िया सा गेन मिल रहा है। आपको सोचना है कि आपको क्या करना है। आप अगर छोटा सा स्टॉक ढूंढ रहे हैं तो ढूंढिए, वो कोई मना नहीं है, लेकिन यहाँ पे क्या है, ये कॉस्टली स्टॉक है। यहाँ पे इकतालीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, एक ही स्टॉक अगर बाय करेंगे फिर भी आपको बयालीस हज़ार रुपये देना ही पड़ेगा। तो आपके अगर पोर्टफोलियो का साइज बड़ा है तो आप ये स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं। अगर आप देखेंगे कि लॉन्ग टर्म के लिए लेना है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। बढ़िया सा Multibagger स्टॉक है। अगर लॉन्ग टर्म का हम देखते हैं एक बार, यहाँ पे देखिए थर्टी फोर परसेंटेज का सी ए जी आर रिटर्न दिया है फ्रेंड्स। ऐसा स्टॉक में अगर इन्वेस्टमेंट रहेगा ना आपको, तो फिर आप लाइफ टाइम अगर ट्वेंटी इयर्स तक ऐसा स्टॉक में बने रहेंगे तो आपको करोड़पति बनने से कोई नहीं बचा सकता। आप करोड़पति तो हो ही जाएंगे, ठीक है। करोड़ रुपये कमाना कोई इतना बड़ा टास्क नहीं है हम जिस हिसाब से सोच रहे हैं, ठीक है। हमारे पास में अभी वन करोड़ नहीं होगा तो फिर हम सोच रहे हैं कि वन करोड़ कैसे हो जाएगा, तो हमारे पास में वन करोड़ जब आ जाता है ना उस टाइम पे हम सोचते हैं कि कैसे हंड्रेड करोड़ हो जाएगा, ठीक है। ये सब आदमी का ये होता है। तो आपको भी करोड़पति बनने से कोई नहीं रोक सकता, वो हो ही जाएगा। लेकिन इन्वेस्टमेंट में थोड़ा सा पेशेंस रखिए, अच्छा सा इन्वेस्टमेंट कीजिए। या तो फिर अगर swingtrade कर रहे हैं तो swingtrade में भी आप स्ट्रैटेजी जिस हिसाब से बाई करके चल रहे हैं तो होल्ड करना पड़ेगा। अभी कैसा कैसा टाइम पे ऐसा हमें होल्ड करना ही पड़ेगा और हम सोच नहीं सकते हैं कि सेल करके निकल जाए। लॉस अगर लॉस बुक करेंगे ना, वो लॉस को रिकवरी करने के लिए आपको उतना टाइम लग जाएगा, ठीक है। आप सेल करके, आप कल सेल करके निकल जाइए पीजीएचएल से, आप बोल रहे हैं ना सेल करने के लिए, ऐसे ऐसे Multibagger स्टॉक है, पीजीएचएल भी Multibagger स्टॉक है, काफ़ी सारा Multibagger स्टॉक हमारा पोर्टफोलियो में, हम सेल करके निकल जाएंगे, उसके अगले दिन फिर वहाँ पे टारगेट आ जाएगा वन मंथ्स के बाद में। तो ऐसा नहीं करना है। तो अगर कोई भी स्टॉक बाय करके चले ना तो होल्ड कीजिए। इंडिया मार्ट हुआ, कोई स्टॉक खराब हुआ, होल्ड करके चलिए, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि पॉलीकैब है। पॉलीकैब में अगर आपको पोजीशन बनाया, बनाना है, थोड़ा सा इंतजार कीजिए मेरे हिसाब से, यहाँ पे हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज तक आ सकता है, तो उसके बाद में पोजीशन बना लीजिए। एक Multibagger स्टॉक है, बढ़िया सा अपॉर्चुनिटी पे आप बाय करके चल सकते हैं। अगर यहाँ से अगर टेन परसेंट फाइव परसेंट का और करेक्शन पे मिलेगा माल, आप एक्युमुलेट कर सकते हैं, ठीक है। ऐसा एक थंब रूल बनाइए, ऐसा नहीं कि एक, एक जगह पे आपने बाइंग कर लिया उसके बाद में फिर अगर वहाँ पे फाइव परसेंट टेन परसेंट का करेक्शन होता है उस टाइम पे आपको डर नहीं लगना चाहिए, उस टाइम पे और अक्यूमुलेट करना चाहिए। अगर आपका पास में पैसा अगर आपका पास में है तो ठीक है। तो यहाँ पे और नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि आखिरी स्टॉक है फ्रेंड्स। ये मैं बताना चाहूँगा ये smallcap स्टॉक है, तो इसीलिए आप थोड़ा सा रिस्क लेके चल सकते हैं। ये एक बढ़िया सा स्टॉक है, मेरा फेवरेट स्टॉक है। मैंने यहाँ पे swingtrade करके बहुत पैसा कमाया हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैंने swingtrade करके अच्छा अच्छा पैसे कमाया हूँ। यहाँ पे जब भी टू हंड्रेड मूविंग एवरेज के पास में आ जाता था मैं बाई कर लेता था, और उसके पास में ऑल टाइम हाई के पास में जाता था मैं सेल कर लेता था। बढ़िया सा स्टॉक है, मेरा फेवरेट स्टॉक है। अगर आपको लेना है तो आप थोड़ा सा यहाँ पे भी इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं, मस्त स्टॉक है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप देखेंगे ना इसका ट्रैक रिकॉर्ड, लेकिन स्मॉल कैप है, ये भी आपको मानना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए 4000 करोड़ का मार्केट कैप है। अगर आप सी ए जी आर देखेंगे 10 साल का, अभी भी 62% का सी ए जी आर है, जहाँ पे इतना बड़ा सा करेक्शन होने के बावजूद भी 62% का सी ए जी आर है, ठीक है। तो ये स्टॉक में आप देख सकते हैं, अगर आप थोड़ा सा रिस्क लेना है ये स्टॉक में भी इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं। अगर लॉन्ग टर्म के लिए लेना है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। कोई भी स्टॉक बाय करके चले हैं, स्मॉल कैप स्टॉक है, होल्ड कीजिए। अभी मार्केट करेक्शन हो रहा है, आपको सेल करने की ज़रूरत नहीं है, आपका प्राइस आ ही जाएगा, ठीक है। अभी ये बहुत बड़ा बुल मार्केट है, ऐसा नहीं कि बुल मार्केट खत्म हो गया। मार्केट जानबूझ के अभी करेक्शन होता है कि कुछ जहाँ पे डरे हुए लोग हैं वो निकल जाएंगे, ठीक है। आप डरे हुए में से नहीं होना चाहिए मेरे हिसाब से, क्योंकि आप जब ये चैनल फॉलो कर रहे हैं, मैं जब आपको बता रहा हूँ हर एक स्टॉक के बारे में, आपको डरना बिल्कुल नहीं चाहिए। मार्केट में जब बने रहेंगे तो ही पैसा बनेगा, मार्केट से बाहर से देख के पैसा नहीं बना सकते हैं, ठीक है। मार्केट में जब रहेंगे एक फ्लो में तभी पैसा बनेगा। आप एक दो साल रहिए मार्केट में, तब आपको पता चल जाएगा कि इन्वेस्टमेंट का क्या पावर होता है, ठीक है। मिनिमम तो 2 इयर्स जब रहेंगे तो आपको एक्सपीरियंस हो जाएगा, तो आपको कोई पूछने का जरूरत नहीं, आप मेरे से पूछने की जरूरत नहीं है, ठीक है। इतना एक्सपीरियंस आपके पास में हो ही जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। अगर आप इस चैनल पे नया है तो चैनल को, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. और एक बार देख लीजिए जो टोटल स्टॉक के बारे में हमने बात किया, ये स्टॉक के बारे में बात किया जो कि Hindustan Unilever, H D F C M C, H D F C life, Berger paint, T C S, Lal PathLab, Pidilite, Dixon technology, Honeywell automation, Polycab और Tasty Bite. Thank you friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।